Good morning दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल Success Key 90s पे स्वागत है। मैं शिवम सराज लेकर के आया हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट खबरें, और ये खबरें मान के चलिए आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज हम लोग बात करेंगे जो बीटीसी कर रहे हैं बच्चे, ठीक है, जो डीएलएड कर रहे हैं, ठीक है, जो डीएलएड या बीटीसी कर रहे हैं उनके लिए एक नौकरी पाने का सुनहरा मौका है। सरकारी नौकरी का सुनहरा मौका निकल के आ रहा है। जितने भी उत्तर प्रदेश से बच्चे संबंधित हैं, हमारे चैनल के माध्यम से जुड़े हैं, उनके लिए बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। उनके लिए नौकरी पाने का सुनहरा मौका है। चाहे कोर्स कंप्लीट हो और चाहे अनकम्प्लीट हो, लेकिन आपको नौकरी मिलेगी। कैसे मिलेगी मैं आपको तरीका बताऊंगा, किस तरीके से आप लोग गवर्नमेंट के जॉब पा सकते हैं। चलिए आज बात कर लेते हैं। और आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है कि बैक वालों का क्या होगा, ठीक है, जो बैक लगा हुआ है उनका क्या होगा। जैसे किसी भी सेमेस्टर में बैक लग गया है उनका क्या होने वाला है, तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दें कि वीडियो को, ठीक है, शेयर ज़रूर कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें अगर नए हैं तब, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते थे। सबसे पहली खबर हमारी आज की है, सबसे इम्पोर्टेंट खबर है सहायक भर्ती, शिक्षक भर्ती, ठीक है। लिखा हुआ है कि बीटीसी अभ्यर्थियों ने दायर की याचिका सुप्रीम कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर 14 जुलाई को करेगी सुनवाई, ठीक है। यहाँ पर बात क्या क्या बात क्या है, लिखा है कि भर्ती में बीएड को शामिल करने का मामला पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट। देखिए अभी उनहत्तर हज़ार जो भर्तियां हो रही हैं, ठीक है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती हो रही है, इसमें बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है, बहुत बड़े प्रॉब्लम चल रही है, भर्ती नहीं हो पा रही है। इसमें बीटीसी वाले कह रहे हैं, जो बच्चे बीटीसी में हैं वो कह रहे हैं सब बीएड को हटा दें, क्योंकि बीएड वाले ज़्यादा नंबर लेके आते हैं, भाई बीटीसी वाले कम लो लेवल के होते हैं, बीएड वाले हाई लेवल के होते हैं, ठीक है, इसलिए बीएड को हटाने की मांग किया गया है। इसके ऊपर जो है सुप्रीम कोर्ट जो है वो चौदह जुलाई को, ठीक है, चौदह जुलाई को इसके ऊपर विचार करेगी, विमर्श करेगी और अपना निर्णय देगी। चौदह जुलाई को आखिर क्यों बताया जा रहा है? आज रात से, वैसे तो खबर ये आ चुकी है आज रात से, ठीक है, बारह बजे से और तेरह तक, ठीक है, तेरह जुलाई तक लॉकडाउन रहेगा, माननीय हमारे मुख्यमंत्री जी ने बताया है, ठीक है, आज से तेरह जुलाई तक लॉकडाउन रहेगा, इसीलिए, ठीक है, इसीलिए चौदह जुलाई को सुनवाई होगी। ओके, तो चलिए खबर ये सभी को समझ में आ गई है, वैसे ज़्यादा स्पष्ट नहीं है, नहीं मैं अभी पूरी खबर पढ़ के आपको सुना देता, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। यहाँ पर बात करें डीयू को बार बार परीक्षा स्थगित करने का फटकार लग गया। देखिए यहाँ पर मैंने आप सभी को एक चीज़ बताया था बार बार, देखिए विश्वविद्यालय जो यूनिवर्सिटी होती है, यूनिवर्सिटी जो होती है वो क्या काम करती है, अपने मन से मनमानी करती रहती है। कहीं कह देगी कल से पेपर कराएंगे, ठीक है, कह देगी कल से पेपर होंगे और ऐन मौके पर सुबह क्या रात में नई खबर निकल के आज नहीं कल से नहीं होंगे, स्थगित कर दिया गया। तो डीयू क्या काम कर रहा था, बार बार अपनी खबर अपने परीक्षाओं को स्थगित कर रहा था। पहले डेट दे देता था, बाद में कहता था नहीं आज हम नहीं कराएंगे, अब हम नहीं करा पाएंगे, दस दिन नहीं कराएंगे, बीस दिन नहीं कराएंगे। ऐसे वो बार बार क्या करता था, परीक्षाओं को स्थगित करने का काम करता था। तो उसको फटकार लग गई है। फटकार क्या लगी है बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि परास्नातक व स्नातक के अंतिम वर्ष की परीक्षाएं के छात्रों की ऑनलाइन ओपन बुक परीक्षा स्थगित करने पर उच्च न्यायालय ने गुरुवार को दिल्ली विश्वविद्यालय की बहुत बड़ी खिंचाई कर दिया, बहुत खिंचाई किया है। इसमें कहा है कि न्यायालय ने डीयू से कहा है कि परीक्षाएं काफ़ी दबाव डालने वाली होती हैं और छात्रों को कर, छात्रों का जो करियर होता है वो भी दांव पर होता है, ठीक है। डीयू ने बुधवार को उच्च न्यायालय को बताया था कि उसने 10 जुलाई से होने वाली ओपन बुक परीक्षा स्थगित कर दिया है, इसे 15 अगस्त के बाद कराया जाएगा। जस्टिस हिमा कोहली और एस प्रसाद की पीठ ने अब विश्वविद्यालय के हलफनामा दाखिल कर, दाखिल करने पर 13 जुलाई तक परीक्षा कार्यक्रम बताने के लिए कहा। यानी 13 जुलाई तक अपने परीक्षा कार्यक्रम को बताइए कि आप परीक्षा कब लेंगे, किस तरीके से लेंगे, लेकिन अब स्थगित नहीं हो पाएगा। आप अगर आप लोग चाहेंगे तो स्थगित नहीं हो पाएगा। अपने मोड को भी बताना है किस मोड से आप परीक्षा कराएंगे, ऑफलाइन ऑनलाइन कैसे कराएंगे, सभी चीज़ को बताना है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं कि मामले की सुनवाई 14 जुलाई को होगी, ठीक है। मामले की सुनवाई कब होगा? 14 जुलाई को होगा, ठीक है। ये खबरें आज की थी, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। चलिए देखिए यहाँ पर मैं बता रहा था जो BTC first semester, second semester, third semester, चाहे वो फोर्थ सेमेस्टर हो, चाहे वो बीएड कर रहा हो, चाहे वो कोई डिग्री कर रहा हो, कहने का मतलब है ग्रेजुएट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? ग्रेजुएट होना चाहिए। अब देखिए जो बीटीसी वाले होते हैं वो सभी ग्रेजुएट होते हैं, सभी ग्रेजुएट होते हैं। तो एक ग्रेजुएट वालों के लिए सबसे सुनहरा मौका निकल के है, पुलिस में छः हज़ार दरोगा भर्ती समेत चौहत्तर सौ भर्तियाँ होंगी। याद रखिए चौहत्तर सौ भर्तियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। अगर आप लोग चाहिए, आपको क्या चाहिए? एक भर्ती चाहिए, आपको एक नौकरी चाहिए कि आप सब नौकरी लेंगे। बहुत लोग ये सोच रहे हैं चौहत्तर सौ यार भर्ती बहुत कम है, लेकिन मैं कह रहा हूँ चौहत्तर सौ भर्ती बहुत ज़्यादा है। आप, आपको नौकरी लेना है तो एक भर्ती पर आपको नौकरी लेना है। आपको करना क्या है? आपको तन मन से पढ़ाई करना है, ठीक है। तन मन से पढ़ाई करेंगे। जैसे आप लोग बीटीसी के लिए यूट्यूब पर मारामारी कर रहे हैं कि सर पेपर होगा कि प्रमोट होगा, मतलब बहुत ज़्यादा आप लोग सर्च मारते हैं, ढूंढते रहते हैं कहीं कहाँ कहीं कहाँ, ठीक है। आपको विश्वास नहीं होता, कोई बताता है लेकिन विश्वास नहीं होता, तो आप करें वैसे न करें, आप लोग तन मन से मेहनत करें। ये चौहत्तर सौ भर्ती बहुत होती है, एसआई की भर्ती है, ठीक है, दरोगा की भर्ती है। और ये मान के चलिए अगले हफ्ते ही विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। आप लोग तैयारी स्टार्ट कर लीजिए। आपको, आप लोग के पास में ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः महीने का टाइम है, पाँच से छः महीने का टाइम है, इससे ज़्यादा का टाइम नहीं है आपके पास में। अब आपको करना क्या है, पढ़ाई करना है। कैसे पढ़ाई करना है हम बताएंगे। सबसे पहले खबर देख लेते हैं, अभी मैं डिस्कस कर लूँगा किस तरीके से आप लोगों को पढ़ना है। <clears throat> चलिए, लखनऊ के माध्यम से निकली खबर है। लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश पुलिस में सब इंस्पेक्टर और मिनिस्ट्रियल स्टाफ के लगभग चौहत्तर सौ पदों पर भर्ती प्रक्रिया होने वाली है। इनमें सब इंस्पेक्टर के पदों पर संख्या लगभग छः हज़ार होगी। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती व प्रोन्नति बोर्ड इन पदों पर अगले सप्ताह विज्ञापन जारी कर सकता है। अगले सप्ताह यानी इस सप्ताह को छोड़ करके अगले सप्ताह विज्ञापन जारी कर सकता है। ठीक है, आगे देख लीजिए। प्रदेश की मौजूदा सरकार के कार्य कार्यकाल में पुलिस में अप्रैल 2017 में से अब तक लगभग एक लाख सैंतीस हज़ार दो सौ तिरपन पदों पर भर्ती किया जा चुका है। भर्ती बोर्ड ने इस पर सब इंस्पेक्टर के छः हज़ार पदों के साथ स्टेनो अकाउंटेंट समेत मिनिस्ट्रियल स्टाफ के चौदह सौ पदों पर भर्ती निकालने के लिए बात करी गई है। सिपाहियों के उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ दोनों पर, ठीक है, सॉरी, पदों पर भर्ती हुए नौजवान की फिलहाल ट्रेनिंग चल रही है। ठीक है, सिपाहियों के इस पदों पर भर्ती का परिणाम मार्च 2020 में घोषित किया गया था। वैसे तो यहाँ पर देखिए गलत कहा गया है, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ की अभी ट्रेनिंग नहीं चल रही है। जो भी उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाले बच्चे हैं उनकी ट्रेनिंग नहीं चल रही, लेकिन गवर्नमेंट के अनुसार चल रही है। क्योंकि अभी जैसे ही जैसे ही पीओपी ख़त्म हो जाएगी, जो पुराने बच्चे हैं वो इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वाले जो बच्चे हैं हमारे, ठीक है, यहाँ पर ये इनकी ट्रेनिंग जैसे समाप्त होगी वैसे जैसे तुरंत ही उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाले जो बच्चे हैं उनको बुला लिया जाएगा, ठीक है, पढ़ाई ट्रेनिंग के लिए। अब यहाँ पर देखिए बात समझिए, बहुत बच्चे हमारे साथ में पढ़ रहे थे, बीटीसी कर रहे थे, ठीक है, उन्होंने पुलिस की जैसे जॉब आई तुरंत डाल दिया, ठीक है, डालने के बाद में उनको वो निकल गए, तो उन्होंने क्या काम किया, बीटीसी को छोड़ दिया, बीटीसी को छोड़ दिया, क्योंकि पुलिस में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है, पुलिस में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है, ठीक है। और यहाँ पर पुलिस की नौकरी भी बहुत अच्छी होती है, हमारे हिसाब से बहुत अच्छी होती है, है ना, ठीक है। तो आप लोग भी फॉर्म डालिए, फॉर्म डालिए, ठीक है। तैयारी करने का मैं तरीका आप लोग को बताऊंगा, अभी अभी बताऊंगा। सबसे पहले अपनी पूरी पूरी खबर देख लेते हैं। आगे खबर है कि आईसीएसई जो हमारा बोर्ड होता है उसने उसने कह दिया है कि आज परिणाम जारी कर देगा अपने दस और बारह के, ठीक है। इसके बात कर लेते हैं, इसके बारे में पूरी खबर देख लेते हैं। आईसीएसई बोर्ड दसवीं और बारहवीं के परीक्षा परिणामों को शुक्रवार को घोषणा करेगा। बोर्ड सचिव गेरी अरातो ने कहा है कि नतीजे दोपहर तीन बजे तक जारी किए जाएंगे, ठीक है, जो कि बोर्ड की वेबसाइट के अलावा एसएमएस के थ्रू आप सभी को नतीजे पहुंचाए जाएंगे, ठीक है, एसएमएस के थ्रू आप सभी के नतीजे पहुंचाए जाएंगे। अगली खबर है हमारे पास में निकल के आ रही कि पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा अब सितंबर में होगी। किस आ, किस महीने में होगी बच्चे? सितंबर में होगी। पूरी पूरी खबर देख लेते हैं। बारह सितंबर, ठीक है, वहाँ ये लिखित परीक्षा बारह को होगी, ऑनलाइन परीक्षा पंद्रह सितंबर को होगी। चार सितंबर से अभ्यर्थी इस वेबसाइट पर जाकर के G W W W dot J E E C U P dot N I C dot I N पर जाकर के आप लोग एडमिट कार्ड को लोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट खबर निकल के आ रही है क्या डीयू से परीक्षाओं का ब्यौरा मांगा गया है, ठीक है। अभी मैंने आप सभी को बताया कि उच्च जो हमारी उच्च न्यायालय है उसने कहा है कि भैया अपनी परीक्षाओं पर अपना मतलब बताओ किस तरीके से आप परीक्षाओं कराओगे, क्या क्या आप सुविधा रहने वाला, इन सभी पर विचार मांगा गया, ठीक है, और फटकार भी लगाई गई है। चलिए ठीक है, चलिए और ब्रेकिंग न्यूज़ अभी कल वाली न्यूज़ में निकल के आया है, यूपी में कल रात से यानी आज से कल निकल के आई थी, ठीक है। तो आज यानी 10 बजे से 13 जुलाई तक लॉकडाउन रहेगा, ठीक है। ये लॉकडाउन क्यों लिया गया? चूँकि इस समय बहुत ज़्यादा कोरोना के मरीज बढ़ रहे हैं, लगभग के लिए 1500 प्लस एक दिन में कोरोना के मरीज बढ़ रहे हैं, ठीक है। अब अगर इतने ज़्यादा मरीज बढ़ेंगे तो हमको प्रॉब्लम आएगी, तो ये हमारे स्वास्थ्य को देखते हुए, ठीक है, हमारे स्वास्थ्य को देखते हुए ये गवर्नमेंट ने फैसला लिया है, ठीक है। फैसला लिया है तो दिक्कत नहीं करना सभी बच्चे, टेंशन मत लेना, मस्त रहना, अच्छे से रहना और पढ़ाई करते रहना, ठीक है। चलिए मैं आज की स्ट्रेटेजी बताता हूँ, आप लोग को स्ट्रेटजी बता दूँ, ठीक है, कि किस तरीके से आप लोग तैयारी करेंगे उस तरीके। देखिए एसआई की भर्ती निकली है। अब सबसे पहले हमको क्या मालूम होना चाहिए इसमें, आ, सबसे पहले देखिए क्या आएगा, बात समझ लीजिए। देखिए सबसे पहले आएगा निकल करके मतलब जॉब निकल के आएगी किसी वेबसाइट पर, ठीक है, वहाँ पर, ठीक है, बताया जाएगा कि यहाँ से फॉर्म फिल करेंगे, तो वहाँ पर जाकर के फॉर्म फिल करेंगे। लगभग के लिए हमारे हिसाब से शायद पाँच सौ रुपये या छः सौ रुपये फीस होगी। आप लोग इतना भरिए, इतना भरने के बाद में आपको क्या चाहिए, आपको तैयारी करनी चाहिए, ठीक है। आप लोग तैयारी कैसे करेंगे मैं तरीका बताता हूँ आपको। सबसे पहले आपको सिलेबस लोड करना है, ठीक है, सिलेबस लोड करना है। अब सिलेबस आपका जैसे ही लोड हो जाए तुरंत आप लोग सिलेबस में थ्रू पढ़िए। अगर आपको सिलेबस नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो आप हमारे हमसे कमेंट करिए, हमारे इसी वीडियो में कमेंट करिए, मैं आपको सिलेबस दे दूँगा, ठीक है। यूपीएसआई का मेरे पास सिलेबस है, मैं भी तैयारी कर रहा था और मैं भी आपको सिलेबस दे दूँगा, मैं भी डालूंगा फॉर्म, आप भी फॉर्म डालिए, ठीक है, मैं भी डालूंगा फॉर्म, आप भी फॉर्म डालिए, सिलेबस आपको मिल जाएगा। तो उसमें क्या है, क्या तरीका रहने वाला, किस तरीके से कितने कितने सब्जेक्ट होती हैं, कितने कितने अंक होते हैं, इसके अनुसार आप सभी को तैयारी करनी है। अब तैयारी कैसे करनी है मैं आपको टाइम टेबल बताऊंगा, ठीक है। पहले पहले तो आज आप लोग, ठीक है, सिलेबस लोड करिए, ठीक है। अगर सिलेबस आपको नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो उसके बाद में हमसे कमेंट करिए सर कब सिलेबस चाहिए, तो मैं सिलेबस आपको सेंड करूंगा, ठीक है, व्हाट्सएप मैं व्हाट्सएप के थ्रू। तो आप लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन हो जाएं, ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन हो जाएं, ठीक है। तो और फिर मैं आपकी टेबल बताऊंगा, अपनी टाइम टेबल बताऊंगा, मैं कैसे तैयारी करता हूँ, ठीक है, मैं, ठीक है, मैं कैसे तैयारी करता हूँ, ठीक है, मैं भी जॉब कर रहा हूँ, ठीक है, मैं कैसे तैयारी करता हूँ मैं आप सभी को बताऊंगा, किस तरीके से मैं मैंने तैयारी किया है, आप भी तैयारी करिए। मेरा भी चयन पुलिस में हो गया है, ठीक है, मैं भी पुलिस में जॉब करता हूँ। तो आप लोग भी क्या काम करिएगा, मेरे बताए हुए तरीके से आप लोग पढ़ाई करिए, अच्छे से पढ़ाई करिए। अगर आप लोग को कहीं कोचिंग नहीं ज्वाइन करना है, ठीक है, आपको कोचिंग नहीं ज्वाइन करना है तो मैं सबसे बेस्ट कोचिंग बताऊंगा, ठीक है, बेस्ट ऑनलाइन कोचिंग बताऊंगा, ठीक है, बेस्ट ऑनलाइन कोचिंग आपको बताऊंगा, कौन कौन सी ऑनलाइन कोचिंग है जो बेस्ट है, किस चीज़ के लिए है, ठीक है, सारी सब्जेक्ट वाइज बताऊंगा कि कहां से आपको क्या पढ़ना है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप हर समय हमसे जुड़े रहिए, मैं आपको हर चीज़ बताऊंगा। आपको आपसे फॉर्म फिल करने से फिल करने से नौकरी पाने तक अब मैं आपके साथ रहूँगा। अब आपको हौसला बनाना है कि आप क्या करेंगे, आप क्या करना चाहते हैं। फॉर्म फिल करना है तो नीचे वीडियो में कमेंट करिए, सर हमको भी फॉर्म डालना है, ठीक है, एस I fill, इस तरीके से आप लोग कुछ ना कुछ नीचे कमेंट करिए, हमको भी पता चले कि कितने बच्चे हैं जो एसआई में फॉर्म फिल करना चाहते हैं, ठीक है। तो आज की जानकारी आप लोग को कैसी लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी तो जानकारी को शेयर करें सभी तक, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ठीक है। और मैंने एक चीज़ खबर नहीं बताया आप लोग को, एक खबर क्या है बैक वालों का, ठीक है, यहाँ पर भूल गया था। देखिए बैक वालों का पेपर होगा, अब चाहे जहाँ पर हो सभी बैक वालों का पेपर होगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड, फिर से बता रहा हूँ, फर्स्ट सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर के बैक वालों का पेपर होगा, ठीक है, सभी का पेपर होगा, इनको प्रमोट नहीं किया जाएगा। कान खोल के सुन लीजिए सभी लोग कि प्रमोट नहीं होंगे, ठीक है, प्रमोट नहीं होंगे बैक वाले, ठीक है, बैक वाले प्रमोट नहीं होंगे, बैक वालों का पेपर होगा, ठीक है, बैक वालों का पेपर होगा, ये अंतिम निर्णय है, ठीक है। और ये जल्दी से जल्दी से कोई ऑफिशियल नोटिस आ जाएगी तो मैं आप सभी को बता दूंगा कि मैं सत्य कहाँ तक हूँ, ठीक है। जैसे कोई नोटिस आती है मैं बता दूंगा कि मैं सत्य कहाँ तक हूँ, ठीक है। तो आप आज की सारी खबरें पूरी हो चुकी हैं, अब लेता हूँ आपसे अलविदा, फिर मिलूंगा अगले दिन, तब तक के लिए गुड बाय और take care, have a nice day. Form fill जरूर करिएगा, ठीक है, गुड बाय।